Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक उपयोगी जानकारी Lettuce या सलाद के पत्तों के बारे में है। आज हम इन Lettuce के प्रकार या वैरायटी के बारे में जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। आज हमारे पास ये चार Lettuce के प्रकार हैं। ये Lettuce लैक्टोवा सैटिवा वैज्ञानिक नाम वाले पौधों के विभिन्न किस्मों के पत्ते हैं, जिनको दुनिया भर में सलाद में या इसी तरह कच्चे खाने में ही उपयोग में लाया जाता है। आज सबसे पहले ये Lettuce Green Leaf, ये सबसे अधिक उपलब्ध रहता है। ये पत्ते सलाद बनाने के साथ-साथ सलाद को परोसने में भी उपयोग में लाए जाते हैं। ये कोमल पत्ते हैं जो सलाद में बहुत जल्दी अपना कड़कपन या क्रंचीनेस खो देते हैं। इनका उपयोग बर्गर और रैप आदि में भी किया जाता है। ये खाते समय अंत में हल्के कड़वे लगते हैं, परंतु सलाद में ड्रेसिंग के साथ इनका कड़वापन कहीं लुप्त हो जाता है। आज दूसरा पत्ता है लाल पत्तों वाला Lettuce, जो आधा लाल और आधा हरा होता है। यह है Lollo Rosso. ये ग्रीन की तरह कोमल पत्ता है, परंतु ये हरे पत्तों की तुलना में अधिक टिकता है। इसका कड़कपन भी देर तक रहता है। इसमें हल्के कड़वेपन के साथ झांस या पंजन्सी भी होती है। आज तीसरा है ये Romaine Lettuce. इसके पत्ते इसी तरह लंबे और मोटे होते हैं अन्य तीनों Lettuce की तुलना में। ये सबसे अधिक अपने सीजर सैलेड के कारण ही प्रचलित है। ये ग्रीन की तुलना में अधिक समय तक ठहरता है। इसे अक्सर काट कर ही सलाद में उपयोग में लाया जाता है। ये पत्ता क्रंच के साथ-साथ थोड़ा नमकीन भी लगता है। आज चौथा है ये Butterhead Lettuce, जो दिखने में इस तरह गोल सा लगता है। इसके पत्ते चिकने और मोटे होते हैं। ये मुंह में चिकना और कड़वा लगता है। ये सबसे महंगा और लंबा टिकने वाला Lettuce है। यह है हमारे चारों सलाद के पत्ते, Green Leaf, Lollo Rosso, Romaine और Butterhead Lettuce, जो इन्हीं नामों से ही प्रचलित हैं। आजकल लोगों के सलाद के बढ़ते प्रेम के कारण ये चारों ही प्रचलित हो रहे हैं। यहाँ आप ऊपरी तौर पर देख सकते हैं, ये हरा और ये Lollo Rosso उलझे उलझे पतले पत्ते वाले हैं, जबकि Romaine लंबे और Butterhead गोल पत्ते वाला है। ये दोनों थोड़े चिकने हैं लाल और Lollo Rosso की तुलना में। इन चारों का कोई विशेष स्वाद नहीं है। इस स्वाद में पत्ता गोभी और मूली के पत्तों का हल्का या माइल्डर वर्जन लगते हैं, इसलिए इनको ड्रेसिंग या विनेग्रेट के साथ ही परोसा जाता है। इन सभी पत्तों को अच्छे से धोएं और सभी को उपयोग करने से पहले ठंडे पानी में भिगो कर रखें ताकि यह कड़क बने रहे, अन्यथा ये बहुत जल्दी मुरझा जाते हैं। इन सभी में अच्छी मात्रा में विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन के पाया जाता है। विटामिन के मामले में Romaine और Butterhead सबसे अधिक सेहतमंद हैं। इनमें अच्छी मात्रा में खनिज लवण जैसे लोहा, कैल्शियम, पोटेशियम आदि भी पाए जाते हैं, जिसमें लाल वाला सबसे अधिक सेहतमंद है। ये चारों ही डिपार्टमेंटल स्टोर्स और ऑनलाइन स्टोर्स में उपलब्ध हैं। इनका मूल्य आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। हम आशा करते हैं आज की हमारी Lettuce Green Leaf, Lollo Rosso, Romaine और Butterhead Lettuce की यह झलक आपकी Everyday Life में जरूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.